एग्रीकल्चर में आपका स्वागत है और आज की वीडियो में आपको बताने वाले हैं टमाटर की उन्नत खेती। सबसे पहले बात करते हैं उन्नत समय। बरसात के लिए आप मई, जून, जुलाई पर लगा सकते हैं। इसके अलावा गर्मियों के लिए आप दिसंबर और जनवरी का मौसम ठीक रहता है। इसके अलावा यदि बात करते हैं टेम्परेचर और मिट्टी, तो लगभग सभी प्रकार की मिट्टी में आप सफलतापूर्वक टमाटर की खेती कर सकते हैं। और टेम्परेचर की बात करें तो इसका उपयुक्त जो टेम्परेचर, अनुकूल टेम्परेचर ठीक तरीके से फ्रूटिंग ठीक तरीके से सफलतापूर्वक यदि आप टमाटर की खेती करना चाहते हैं तो इसका जो उन्नत टेम्परेचर की आवश्यकता पड़ती है इस फसल को 15 डिग्री सेल्सियस से लेके 35 डिग्री सेल्सियस तक का जो टेम्परेचर होता है बहुत ही अनुकूल माना गया है। बात करते हैं खेत तैयार, तो खेत तैयार करते समय आप प्लाऊ से ठीक तरीके से मतलब प्लाऊ को चलवाइए और अच्छे तरीके से खेत को समतल करा के बेड बनवा लीजिए। इसके अलावा बात करते हैं मल्चिंग पेपर, तो टमाटर की जो फसल है वेजिटेबल है तो इस पर आप 25 माइक्रोन का मल्चिंग पेपर लगाइए। टमाटर की फसल पर यदि ड्रिप इरिगेशन की बात करते हैं तो ड्रिप इरिगेशन इन लाइन्स आप 16 एम एम ड्रिप इस्तेमाल करें। किसान भाइयों यदि बेसल डोज के बारे में बात करते हैं, जब हम बेड तैयार करते हैं तो उस समय आप एक बोरी डीएपी, एक बोरी एसएसपी, इसके अलावा 30 किलोग्राम आप पोटास और 10 किलोग्राम आप रीजेंट जीआर को, इन खादों को मिक्स करके आप बेसल डोज दे सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उन्नत वैरायटी के बारे में, तो मध्य प्रदेश के हिसाब से हम बता रहे हैं आपके एरिया में जो बढ़िया वैरायटी हो आप उसी का चयन कर सकते हैं। सिजेंटा कंपनी की साहो, इसके अलावा सेमिनीज कंपनी का अभिलाष, इसके अलावा यूएस कंपनी का पंद्रह जीरो एक और पंद्रह जीरो चार, ये बढ़िया वैरायटी है। इसके अलावा आपके एरिया में जो क्लाइमेट्स, मौसम और मिट्टी और जलवायु के हिसाब से जो बढ़िया वैरायटी हो आप उन्हीं हाइब्रिड वैरायटी का चयन कर सकते हैं। इसके अलावा बात करते हैं नर्सरी तैयार, तो हमारी जो नर्सरी टमाटर की 25 से 26 दिनों में नर्सरी ठीक तरीके से स्वस्थ तैयार हो जाती है। और इसके अलावा बात करते हैं पौधों की आवश्यकता, तो एक एकड़ में हमको लगभग यदि हम जिगजैग प्लांटेशन करते हैं और एक एक फीट का अंतराल रखते हैं पौधे से पौधे की दूरी, तो हम एक बेड पर डबल लाइन का हम प्लांटेशन करते हैं, यानी जिगजैग प्लांटेशन करते हैं तो 15,000 से 16,000 पौधे की आवश्यकता पड़ती है। यदि हम वन लाइन पर सिंगल लाइन पर प्लांटेशन करते हैं तो लगभग 8,000 के आसपास पौधे की आवश्यकता पड़ती है। इसके अलावा बात करते हैं एक एकड़ पर कितना सीड्स लग जाता है, तो एक एकड़ पचास से 60 ग्राम बीज पर्याप्त होता है। जैसे ही आपने पौध रोपाई कर दी है तो आपको ड्रिप के माध्यम से खाद को देना पड़ती है। जैसे ही आपकी पौध रोपाई से फसल लगभग 10 से 12वें दिन की होती है तो आप फ्लावरिंग स्टेज तक, यानी पौध रोपाई से फ्लावरिंग स्टेज तक एन पी के उन्नीस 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 घुलनशील खाद और एक किलोग्राम यूरिया, एक किलोग्राम उन्नीस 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 खाद को, इन दोनों को मिक्स करके आप हर दूसरे दिन ड्रिप के माध्यम से एक एकड़ पर छोड़ते रहिए। इसके अलावा आप बीच-बीच में माइक्रो न्यूट्रिएंट्स भी, फर्टिलाइजर्स भी दे सकते हैं। इसके अलावा जैसे ही हमारी फसल फ्लावरिंग आना स्टार्ट हो जाते हैं तो उसी के साथ हम यूरिया एक किलोग्राम, एक किलोग्राम उन्नीस उन्नीस और एक किलोग्राम सत्रह चवालीस जीरो जीरो एन पी के घुलनशील खाद को चलाना चाहिए। किसान भाई इसके अलावा बात करते हैं यदि हमारी फसल ग्रोथ नहीं हो रही है तो हम बायोबीटा और ह्यूमिक एसिड को स्प्रे कर सकते हैं। हमारी टमाटर की फसल पर यदि फूल फल कम आ रहे हैं तो हम टॉनिक का स्प्रे कर सकते हैं, जैसे सिजेंटा कंपनी की ईसा बियॉन्ड टॉनिक या फिर टाटा रैलीज की बहार टॉनिक या फिर फेंटाक प्लस जैसे टॉनिक को आप स्प्रे कर सकते हैं। फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।